5.1 जड़तु तथा द्रव्यमान अभी तक दिये गए सभी उदारनों से ज्यात होता है कि प्रतेक वस्तु अपनी अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है चाहे वह विरामा वस्था में हो या गतिशिल वह इस सिस्थिति को नहीं बदलना चाहती और अपनी मूल अवस्था बनाए रखना चाहती है वस्तु की यह प्रकृति ही जड़त्व है इससे कई और सवाल उभरते हैं जैसे यह सोचा जा सकता है कि क्या सभी वस्तु में जड़त्व होता है यदि हाँ तो इसका मान किस पर निर्भर है और यह भी कि क्या सभी वस्तों का जड़त्व समान होता है आईए इसे जानने के लिए एक क्रिया कलाब करते है क्रिया कलाब दो प्लास्टिक के दो बोतल का और खा ले बोतल खा में पानी भरे दोनों बोतल को हाथ से मार कर गिराएं किस बोतल को गिराना ज़्यादा आसान था? आप पाएंगे कि खाली बोतल को भरी बोतल के पेक्षा हाथ से मार कर गिराना आसान है इसी तरह पुस्टकों से भरे बोक्स को धक्का देनी के पेक्षा खाली बोक्स को धक्का देना आसान होता है ऐसे कई और उधारन हम सोच सकते हैं जैसे साइकल पर अकेला व्यक्ति हो तो साइकल को ब्रेक लगा कर शिग्रता से रोका जा सकता है परन्तु जब आपके साथ आपका मित्र भी साइकल पर बैठा होता है तो साइकल को ब्रेक लगाकर रोकना कटिन हो जाता है क्या आप इनका कारण समझा सकते हैं? भरी हुई बोतलों की अवस्था बदलने के लिए खाली बोतल के अपेक्षा जादा बल की आवशक्ता होती है इसी प्रकार जब एक वेक्ती साइकल चलाता है तो चलती साइकल को रोकने में कम बल लगता है जबकि दो वेक्तियों के बैठे होने पर ब्रेक लगाने में जादा बल लगता है इसका अर्थ है भारी वस्तों में जादा जड़त्व होता है जड़त्व वह प्रकृती है जिसके कारण वस्तु लगातार अपनी विराम या गती की अवस्ता में बने रहने का प्रयास करती है द्रविमान वस्तु के अवस्ता परिवर्तन में विरोध का मापक है अर्थात द्रविमान वस्तु के जड़त्वे प्रवित्ती का माप है द्रविमान जितना अधिक होगा वस्तु का जड़त्व भी उतना ही अधिक होगा ऐसाई पद्धती में द्रविमान का मात्रक किलोग्राम होता है